आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies and nature's treasure में आपका स्वागत है। मित्रों, आपके उत्तम स्वास्थ्य के लिए आज बात करेंगे रुक्मणी की। Ixora coccinea rubiaceae फैमिली का प्लांट है और पित्त disorders के लिए बहुत अच्छा कार्य करता है। और पित्त disorders अगर लंबे समय तक बने रहें तो कई असाध्य रोग भी कॉज करते हैं। उनके रेमेडिएशन की आज बात करेंगे, किस प्रकार से हम इनको उपयोग में ला सकते हैं ये भी चर्चा करेंगे। साथियों, सबसे पहले हम इसकी बात करें सुंदर फूल की। रेड कलर के सुंदर फूल आप देख रहे हैं, इसका आप लोग infusion बना सकते हैं। infusion बनाने की सबसे सरल विधि हम आपको बता चुके हैं। आप 10 ग्राम ये फूल इकट्ठे कर लीजिए और 10 ग्राम फूल लेकर 100 मिलीलीटर अच्छे से पानी को उबाल लीजिए, उसके अंदर इन फूल को डालकर ढक दीजिए। ठंडा होने के बाद छान कर इनको पीना है और पीने के बाद आप देखेंगे कि कई प्रकार के disorders को ठीक करने का कार्य करता है। सबसे पहले मैं बात करूं, फीमेल disorders के लिए वंडरफुल रेमेडी है। dysmenorrhoea की समस्या होती है जिसके अंदर मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स होना और साइकिल के समय बहुत ज़्यादा पीड़ा का होना, उसको ठीक करता है। leucorrhoea की समस्या होती है, उसका भी निदान करता है। हमारी साइकिल को प्रॉपर करते हुए फर्टिलिटी को भी मेंटेन करने का कार्य करता है। मेंस्ट्रुअल साइकिल से जुड़े हुए कई प्रकार की समस्याएं होती हैं जो कि लॉन्ग लास्टिंग फीमेल के हेल्थ के लिए हानिकारक होती हैं। उन सब से निजात पाने के लिए हम इसको उपयोग में लाते हैं। साथ ही साथ मित्रों, इसके infusion को आप अगर आंखों के अंदर डालते हैं, ग्लूकोमा की समस्या, रेटिनोपैथी और कैटरेक्ट की समस्या को ठीक करता है, बढ़ने वाले कैटरेक्ट को रोक देता है और इनिशियल अवस्था का अगर कैटरेक्ट बनना स्टार्ट हुआ है तो वो ठीक हो जाता है। इसका infusion fever के लिए और यूरिनोजेनाइटल disorders के लिए भी आप उपयोग में ला सकते हैं। डायूरेटिक भी होता है और जिसके माध्यम से हमारे किडनीज़ की disorders भी ठीक हो जाते हैं। यूरिनोजेनाइटल सिस्टम के अंदर अगर स्टोन की समस्या है वो भी ठीक हो जाती है, inflammation है वो भी ठीक हो जाता है, कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन है वो भी ठीक हो जाता है। तो ये रही इसके infusion की बात। इसके अलावा मित्रों, इसके पत्रों का आप decoction बनाकर अगर सेवन करते हैं, diarrhoea, dysenetery की समस्या को अच्छे से ठीक करता है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन, फंगल इन्फेक्शन या माइक्रोबियल इन्फेक्शन पेट के अंदर हो गया है उसको भी ठीक करने का कार्य करता है। पेट के अंदर कीड़े होते हैं, उनको बाहर निकाल अच्छे इंटेस्टिनल हेल्थ को मेंटेन करने में सहायक होता है। Ulcer हीलिंग में भी इसकी उपयोगिता होती है। एक्सेस मात्रा में तनाव बन जाने के कारण ulcer की समस्या हो जाती है, उसको भी ठीक करता है। अगर हेलिकोबैक्टर पाइलोरी के कारण भी अगर ulcer की समस्या हुई है तो उसको भी ठीक करता है। हेलिकोबैक्टर पाइलोरी एक बैक्टीरिया होता है जिसके कारण भी ulcer बन जाता है, उससे भी ulcer को ठीक करने में सहायक होता है। हेलिकोबैक्टर पाइलोरी को इन्फेक्शन को ठीक कर देता है। मित्रों, इसकी जो जड़ होती है, जड़ sedative का कार्य करती है। अच्छी निंद्रा लाने के लिए, तनाव मुक्त जीवन के लिए, हाइपरटेंशन को कम करने के लिए, एंडोक्राइन सिस्टम को रेगुलेट रखते हुए तनाव को दूर करने का कार्य करती है। ऑटो इम्यून disorders में भी बहुत अच्छी इसकी उपयोगिता होती है। फ्री रेडिकल्स स्केवेंजिंग एक्टिविटीज़ इसकी रूट के काढ़े की होती हैं, रूट के decoction की होती हैं। आप इसको उपयोग में ला सकते हैं। पाँच ग्राम रूट लेकर काढ़ा बनाकर सेवन करें। मित्रों, अगर रूट ना मिले तो इसकी छाल भी आप ले सकते हैं। इसके जो स्टेम की छाल भी आप निकाल सकते हैं। जब बड़ा हो जाता है तो इसकी स्टेम की छाल आप आराम से निकाल सकते हैं। इसकी वुड आप ले सकते हैं, उसका भी काढ़ा उतना ही इफ़ेक्टिव होता है। वंडरफुल ये मेडिसिनल प्लांट है। कई प्रकार के disorders के लिए हम इसको सेफली उपयोग में ला सकते हैं। कटिंग के माध्यम से आप इसको लगा सकते हैं। मित्रों, ऑर्नामेंटेशन पर्पज़ से आप इसको गमलों में लगा सकते हैं। श्रब इसका नेचर है, ज़्यादा हाइट इसकी होती नहीं है। सुंदरता के लिए, लैंडस्केपिंग के लिए आप इसको बड़े गमले में लगा सकते हैं और घर की सुंदरता बढ़ाने के साथ-साथ औषधीय गुणों के लिए आप इसको उपयोग में ला सकते हैं। टॉक्सिन्स को बाहर निकालने वाला, Blood के प्यूरिफिकेशन के लिए, पित्त के disorders को ठीक करने वाला और पित्त से जुड़े हुए कई प्रकार के बीमारियों को ठीक करने में सहायक होता है। हाईली इफ़ेक्टिव प्लांट है, ऑर्नामेंटल तो है ही, साथ ही साथ मेडिसिनल भी है। जानकारी आपको अच्छी लगे तो अवश्य साझा करें ताकि सभी व्यक्ति इस जानकारी से लाभ उठा सकें। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जानकारी अच्छी लगे तो शेयर अवश्य करें। आपके उत्तम स्वास्थ्य के लिए मंगल कामनाएं करते हुए कल फिर मिलेंगे सुबह साढ़े छः बजे एक नए प्लांट के साथ। आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार। मित्रों, स्पेसिफिक प्लेलिस्ट भी आप हमारी रेफ़र कर सकते हैं डिफरेंट disorders के लिए। आवश्यकता अनुसार हमसे ईमेल के माध्यम से भी आप संपर्क कर सकते हैं। प्रणाम।